question express 1.27 bar in the form p upon q where p and q are integers and q not equal to 0 तो हमें इस number को p upon q के form में express करने और इसमें p और q जो है वो इंटिजर्स है और q की वेलो 0 नहीं होना चाहिए तो इसको इसको इन टू डिफरंट मेथद से शरूप करेंगे फस्ट मेथद let x equal to 1.27 bar यह है इसमें हम पहले इसके इंपार को अगर हम हटाएंगे तो यह 27 repeat करता जाएगा इंपिनिटी तक तो इसमें हम इसको थ्री टाइम से लिखें सब्सक्राइब इसके बाद हमें इसमें यह चेक करना है कि यह इसको हमें 10 से या 100 से या 1000 से मल्टिप्लाई करेंगे कि पॉइंट के बाद जो decimal होगा वो सेंब होगा तो अगर हम इसको 100 से मल्टिप्लाई करेंगे तो सेंब रिपीट करेंगा decimal सो मुल्टिप्लाई बोच सब्सक्राइब यह होगा 100 से इकल तो 127.272727.28 और अब equation first और second में point के बाद जो number से वो identical है तो अब हम इसको minus करतेंगे equation 2 में first को minus करने से यह होगा 100 X minus X equal to 127.2727 minus 1.272727.99 X equal to 126. So, therefore X equal to 126.99. Answer. For, now हम इसको 2 में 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 होगा Second method. तो second method भी first जैसा यह similar है थोडा सा change है Let X equal to One point two seven bar जशमेंधे भी हम bar को खोलेंगे तो 23 रीपीट करता जाएगा पार नहीं है कि अगर अगर हम यह चेक करना है कि इसको हमें 10 से यह 100 से multiply करेंगे कि point के बाद कर जो decimal हो repeat करना चाहिए तो यह अगर हम तो डिजिट के बाद यह repeat करें तो हम इसको 100 से multiply करना पड़ें बोग साइट multiplying बोग साइट्स बाई 100 so we get 100 x equal to यह point जो है right side तरफ 2 डिजिट के बाद shift करेगा तो यह होगा 127.272727 dot dot point के बाद दोनों ही नंबर के डेसिमल सेम है तो अब हम इसमें इस वाले बात को expand कर देंगे तो यह बोगा 100 x equal to 126 plus 1.272727 dot dot इसके जगह होगा यह x बाद एक्वेशन फस्ट x equals to 126 upon 99 onset झाल झाल झाल